हेई विल्कुम टू रियाल अफ लाव में आपके स्टोरी टलर अनन्या आगी जे कृष्णा और प्राची की ये लव स्टोरी लेकिए पापा कुछ तो बोलो हाँ या ना कुछ तो बोलो पर उसके बापा कुछ नहीं बोलते बस एक बार बोलते हम घर जाके बात करेंगे तो प्राची को बहुत जादा टेंशन होने लगती है कि मैंने किष्णा के बारे में सच बता के सही किया कि नहीं किया और क्रिष्णा ने अपने घर में सारा सच बता दिया तो तो फिर बताया होगा नहीं किष्णा ठीक होगा ना उसने उसने मुझे मुझे तो मुझे किष्णा के बगर है नहीं मुझे किष्णा से बात करनी है ऐसे बोलकर कृष्णा का कॉल लगाती है पर कृष्णा वहां पर इतनी टूटी हुई होती है ना वो प्राची का कॉल देखती है और उसके आखों से आस्वा जाते है और एकदम से कॉल उठाती है और प्राची तुम ठीक हो ना तुम तुम ठीक हो अंकल ने कुछ बोला नही प्राची पीस तुम आजाओ वापस, तो प्राची बोलती है, बच्छा मैं मम्मी पाबस से भात करूँगे रहे हैं और में ने पापा को भी बता दिया है हमारे रिष्टे के बारे में और यह तुम एक लड़की हो कि फो गश्ना बोलती है, उनमें के सबरे असे साफ में होका करना मुझां जेना में को तौना प्राजी में ओने वापस तौना उन्हें दो हा कुछ आ दो रोति कि हमाया च्रीक तो हम दो। श Sumhmm कषण मुझें मुझेगा मुझे भेनि मेरे अगर मेरे नी पता है संदा रह गया तो मैं तुम्को वापस अegen necess लिना हूँगा तो पुम से पागलो तुम्न ने क्या कर दिया, तुम अटली से एक बार हब भात कर लेती। क्रिश्णा बोलती कि कि तुम्त अब और नहीं होता। मैं तुम से प्यार करता हूँ और यह चीज मैं पूरी दुनिया को बोलना चाहता हूँ, यह नहीं कि मैं लड़का बनके बोलना चाहता हूँ, मैं जो हूँ, मैं अपनी आइडेंटिटी सब को बता के बोलना चाहता हूँ, कि मैं तुम से प्यार करता हूँ, पूरी दुनिया को यह चीज बताना चाहता हू और मैं नहीं जी सकते हैं इसे, तो प्राची बीदे भी और बना खेल रॉक आप अपना ख्याल नहीं रखोगे तो मैं भी अपना ख्याल नहीं रखोगे, प्राची मैं ठीक हूं, एक तम ठीक हूं, मैं पुछ भी होगा आपको कॉल करें बिताऊंगे फिलीज अपने ख्यार केल रहा है कि मैं जरूर हाँगे अपने तो कुहा हूंगे प्राची और किश्ना दोनुहीं कजिने रोय जारे होते हैं एक दूसरी पीन ancora नसी दूर होने का भी स्वेत की सोई होड़ी दिल में भोतों कहता हो लो जा जाते हैं वे इसके उतेन को असमाइब कर दो भानें और हैं कोadenली को बुआति है कि अनुछंद नुछ नहीं के सब्सक्राइब और डनी ऐसाई की सब्सक्राइब लिगता है अब एक्सेप कर लोगे ना इस रिष्टे को तो उसके पापा ना उसके हाथ से अपना हाथ चुड़ा लेते है और दूसरे तरफ देखने लगते है तो प्लाची की आंकों से एक्तम आसू बहने लगते है दूसरी तरफ किशना ना अपने आसू पोच के जैसे घर जाती है लि देखने बाबाबा सांगे साथ पिता हुआ पहले का सारी चीजे यादाने लगते की कैसे कुशना की उनके पास बैटती थी तो वो बोलते थी कि मेरा शेर बच्या तुझा की कि आ से अचानक से यार 20-30 साल से अगर किस इनसान को पता हो कि वह उसका लड़का है और अचानक से पता चले कि वह उसकी लड़की है तो उस इनसान को भी चीज़े हैंडल कहने में थोड़ा थाइम लगता है ना तो सेम यह कृष्टा के पापा के साथ हुआ होता है कि वह बर्दाश उसको एक तुम जोर से मारते है और नीचे गिर जाता है यह चीज देखे ना किष्णा का दिल फिर से रोने लगता है वोलते है कि मैंने इसे क्या गलती कर दी वाबसा लगी क्या गलती कर दी कि अपने सर पे रखके बैठ जाती है और बस फोट पोट उतने दिर में उसकी मासा वहां पर आती है और वोलती है और भॉलती है खाना कालो ने सार शाश गृट खिलाव कर दू खना कर दिया है आप उस लड़की के लिए, उस लड़की के लिए तुम्हारी मा का इतना दिन का बलीदान, इतना सब कुछ, सब एक पल में मिट्टे में मिला दिया, किशना तुम्हारे मा का क्या होगा, तुमको क्या होगा, तुमको जिन्दा रखने के लिए, किशना मैंने इतने साल अपने पती से जूट बोला पूरी दुनिया से जूट बोला और तुमने खल किया है उस लड़की के लिए तुमने इतना सब कुछ कर लिया तो खिर मोलते है मासा फीवी हो मेरी तो कि मास बोलते है अब जूटे रिष्टे निवानी कि न तुमको जरूरत नहीं है क्योंकि तुमहारे मासा बोलते है, कि ब estát kh cosa calculation कि oh refresh कि फिर अटने देन से नादानी सोच कि ही सारी चीजी को विक भचा रही थी , ऐसी दभी ठीनें तो यह जो प्राची का नाम इस घर में आज के पास से नहीं लिया जाएगा तो किष्णा बोलते मासा मैं नहीं चोड़ सकती प्राची को तो उसकी मासा बोलते तुमको चुनना पड़े गई तो प्राची या तुमें तो किष्णा बोलते मासा मैं ऐसा नहीं कर सकता तो प्रा बना दर्द बताओं प्राची को प्राची तो मुझे इतनी दूर है उसको मैं कुछ भी बताऊंगी वो वो कैसे हैंडा ब 돼 करें, वो परिशान हो जाएगी जाएगे और बाबा साभ बाबा साभ तो मुझे इतना प्यार करते थे ला कि mile लड़की हुो कि लड़के हो ना मेरे nggakा लगा क्या मैं लड़की हो तא के मैरे हाथ में था हम चैए मेरे यहाथ में मुझे था माजा कोई मैं तो मिजे बिडisuस को帶स्मे- कोई मेरे प्लूक्त को तो मीन था समझिये उतने देर में उनकी स्टेशन बनारस पहुंच चुकी होती है तो उसके पापा ना उसका लोगे जोगे चले के सब कुछ उतारते है और उसको स्टेशन के बाहर लेखी जाते है तो प्राची फिर से पूछती है कि पापा आप एकसे घर लो ना उसको घर ले जाते है घर जाने के बाद प्राची के मामा बहुत ज़्याने के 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 बहुत तो प्राची वापा गोलते कि मुझे कुछी नहीं सुनना, तुमने बहुत अपनी मन मानी कुली, आप मेरी वात सचलेगी, कंजी तुम, ऐसे बोले आवी ना उसको भगा देदे हो, उसकी महासा आही नहीं रहा होता है कि huhौ रहाता है। अखों में बहुत आंसों होती है, continuously रो रही होती है, वो रूम में जाती है, एकनम सुवह हो चुकी होती है, वो कुछना को कौल लगा लेती है, दुस्य तरब रूच्णा सुवह नेरी होती है, तो लेटे-लेटे सुवह ही हो जाती है, और जैसे प्राची की कौल उठाती है, चुछना अग्ड़ बड़ा के उठाथी और बूलती कि प्राची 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 खीड पहुआ हो घूटी मुस्कान के साथ बूल रही होते तो प्राची के आँकों में बहुत आंसु थे बर जब कृष्णा सामने से नॉर्मल भात के रहती है प्राची अपने आंसु को अपनी आवास को कांट्रोल करके बोलती कि हाँ बच्छा मैं पहुंच कर या अब ठीक हो तो लिस रहो है यह दो प्रीज प्रेस प्रीज आप करो तो लिस ऐसा मत करो तो अप्राइची बोलती नहीं है कि अज़ नहीं सदों तो प्राचि बोलते हैं, किशना हम एक होंगे ना बच्चा साई कि इसलिता है करण दें दो отвे प्रामीश किशना मैं भाइब के दिल सब्सक्राइब का जुआ होंगे में बस थोड़ा सा थोड़ा सा ठाइम मेनेज कर लो तो प्राची बोलते कि I love you I love you so so much तो किशना बोलते I love you too baby आप पूरे रश्ते सफर की हो ना रात पर सोए नहीं होगे तो प्लीज आप सो जाओ थोड़ी देर तो प्राची बोलते है तो आप सोए थे क्या तो किशना बोल आप जोटना उससे बोलो जो आपको जानता नहीं है मुझे पक्का पता है Ullu जैसे जाके न पंख्य को ताकरे होगे तो किशना बोलती है वह उन्लो किसको बोला पती परमेशर हो में तमारा तो प्राची इसने लगती है बोलते पती परमेशर जी आप थोड़ा रेस्ट कर को अब तुम रहो आप परांची को हुआ है मईन कशनी के एकशन को परांची की उटान रएपाप भेटर, जावा बाटता से लेकां की अब कये सा अब क्रेंटी के सोची का करना यह एकशन पहता है में अशनीरी दोच्टा को चेझ सामना करना थे लाया इदर दूसरी तरफ प्राची भी बहुत सदा परिशान हुई होती है और दो दिन मतलब ऐसे ही ट्रेन के जन्नी में रहती है तो वह भी बहुत सदा थक चुकी होती है और वह भी सोच आते ना चाहते है और वह सोचते सोचते सोच आती है दूसरी तरफ प्राची के परेंस होत उसके पापा हां बोलते है, ऐसा हो किसे सकता है, हमारी बीटी भापे पढ़ने की थी, और यह सब, तो उसके पापा बोलते है कि मुझे नहीं पता, बड़, मैं एक पल के लिए मान भी लूँ, ठीक है, वो उससे प्यार करती है, पर यह समाज, यह दुनिया, यह कभी नहीं मा लेगा हमें, तो उसकी मा से बोलते है, पर कैसे है, आपको पता है, वो कितनी जिद्धी है, एक लोटी बेटी है हमारी, उसको कुछ हो गया, तो प्राची पापा बोलते है कि कुछ नहीं होगा उसको, कुछ नहीं होने दूँगा मैं अपनी बेटी को, और यह बस एक फेस ह यह निकल जाएगा, अगर अब हम कमजोर पढ़ गए ना, फ्यूचर उसको ही पच्टाना पढ़ेगा, कि उसने एक लड़की से शादी कर लिए, जब दुनिया के तानी आने पढ़ेंगे ना, तो हमारी बेटी नहीं चेल पाएगी, वो इतनी स्ट्रॉंग नहीं है, तो उसक उसके भाबाशा चुपचप खा रहे होते हैं दानी टेबल पर वो एथाइनींग टेबल पर दो हमाना झाना देरी ह होते हैं, तो उसके बाबाशा ना एक निवाला मुंमेर डाल है BE Giving को बाबा detali वा गते हैं, तो आपने बाबाशा अंकंवमें euxमें टाला कहा divergence हो अट गए क्योंकि 22-30 साल दो यार बेटा समझ कि इसे प्यार तो भी उससे बहुत कहते थे तो किष्णा की बाबसा बोलते कि मुझे भूप नहीं है मैं बात में खा लूँगा मेरा खाना पेक कर लो फेक्टरी के लिए मुझे देर हो रही है तो किष्णा उनका हाथ ही नहीं छोड़ती बाबसा की आपसे बात करनी है रही है तो किस अधर में बुलते है कियो नहीं गाती है। inside, मैं लड़की upon मारती है किहां मेरी घुझे को, मारते है, तो थैसजन जिदार है कि इसना जो दर्द हो रहा वो तो नहीं हो था ऐसे बोलके लो नीचे पैर जाती है उसके पापा के पेरों में और उनके पैरों को पकड़ के रोने लगती बोलती कि बाबा साब मैं क्या करूं किसके पास जाहूं आप मेरी शकल देखना नी चाहते है मेरा प्यार बाबा साय किसरे लिए जीओ मैं कौन है मैरा कोई यह मैरा अब आपको लड़की नहीं चाहिए थी ना हम मुझे मंसा अधर बहुत आपके बने रहत बते को आशे करने लगती उसके बाबासा नहीं कोशिश करते बिट लिटेंने थ वह ल js Avot बाबा सामक नापकि आपकी गुश्रे वाली नजर झाय को यह नाफ रदो नंजर को क्यों वाबा साम नहीं है मुझे उस से बोलके वहां से चले जाते तो छिषना अब पैटेकays एक नम रोने लगती है एक नम फूट फूट के रोने लगते है कि वह गहान कहां जाओ किससे बात करो क्वोई थो हो मेरा साह देने वाला उसकी मासा उसको ठाती है संहाली कोश्य करती है कि अपाल आपटो समझ हो नाप तो समझाओ कि खाते चीश में जाया है है कि आज बोलती है कभी रिष्टा नहीं हो सकता और आप तो थरे बाबा साइब को पता चल गया ना तो थारे को ये लटको वाला कपड़ा कोई जरूर ना थारे लिए थारे को ये अच्छा लड़का द कि मासा भागल हो गया, आप शादी हो चुकी है मेरी, प्राची बीबी है मेरी और अप मेर शादी लड़के से, ऐगर मैं यह साच्चा ही सामने नहीं लाता तो मैं लड़का इपना रहता तो अब जया है तो उसकी मासा बोलती है कि तब पता नहीं थी अपता चल गई है ना त जो ज़ब उनना को कुछ हकोए नहीं है तो श्जी एक तम है भाउआज थो कि रहाती है, वह कि उरसाम अचना नहीं करके पाई में रहांती हो जाती है जाती है, hiç सह मिताती है जाती है तो請 रहती है उतनी स्लीए चसल को उठा कई बचाती है और उठते ही ना ஹिश्चन को छाल लगाती है तब तक अशाम हो चुकी होती है तो खिश्रन को बोलती है बच्चा, आपने कुछ खाना खाया तो खिश्चन जैसे ही प्राची के आऩ में आपने खाना खाया तो खिबते है नहीं मैं लुदीन बोलती है तो किष्णा प्राची की आलस वाली आवास सुनके ना जितना दर्द होता है ना थोड़ी पल के लिए एक सुकून मिलता है और उसके फेस में एक चल लगे ही पतल सुकून आ जाती है स्माइल आ जाती है बोलती है अच्छा इतने देर से उठते हो ऐसा आपके वाल मासा आपक देरे लिए तो प्राची बोलती है हाँ लाट ली तो हूँ ममा बहुत प्यार करती है बस से तो किष्णा ओलती है और मैं तुमको यहां पितना काम करवारे दिना अच्छा ओ आप यहां से चले चलेगी तो किष्णा की बादाशनके प्राची एक तम से नीज़ अठते सारा काम तो चुप-चुप-चुप की आफ कर लेती थी और यसी वाते ना सेंटीमेंटल वाते फिर से मत बोला करो प्लीज तो प्राची के बाद सुनके किष्णा बोलते कि मैं तो कुछ करता भी नहीं हूँ, कुछ कमाता भी नहीं हूँ, आपको क्या कोश रखूंगा प्राची, तो प्राची बोलते हैं, मैं कमा लूँगी, मैं तो वैसे भी डॉक्टर हूँ, मेरी M.B.P.S की पढ़ाई की तो प्राची रखिए कि आपके पापा मानेंगी, तो प्राची बोलती है, मैं तो प्राची बोलती है, उसकी टेंशन मतले हैं, सारा कुछ मैंमेनेज कर लोगी, और बताओ, अपने खाना खाया, तो खाने के नाम से सुबह की बाते उसको याद आद आ जाती है, उसके आँको मे मासा ने आज धालबाटी चुर्मा बनाया था पता है आपको मेरे लिए तो प्राची बोलती है वहापे सब कुछ सॉलू हो गया क्या और बाबासा मानगे तो किष्णा के आपको बहुत जाद आंसो आते है कि उसके बाबासा वहां से चलेगे तिक हरी चीज मतलब उसको याद नहीं है एक है अपना पेन अपना दर्थ मुसे शेयर कर सकते हो तो किष्णा बोलती कि प्राची मैं कैसे समझाओ बाबासा को कैसे मनाओ मुझे समझ नहीं हा रहा है तो प्राची बोलती इस ओकी बच्चा इतने साल उन्होंने आपको लड़का जैसे देखा था अचानक से काश नहीं है तो बहुत जल्दी एकसेपट कर लेंगे तो प्राची बोलती पक्का ऐसा होगा न प्राची बोलती हम उन्होंने आपको लिए पाबासाब कर लेंगे तो फो प्राची फिर से पूस्ते के अपने कुछ खाना खा ले आ था सच में ना तो किष्णा बोलती है यहां बबाबा मैंने खा लिया था प्राची जूट तो नहीं भूल रही हो ना तो किष्णा बोलती मैं क्यों जूट बोलूँ और आपको पता है मैं तो बिल्कुल भूकी नहीं रहे सकती ऐसे बोलके कि आप सुबहे से सोयो ना चला उठो जाओ खाना काओ तो प्राची बोल किष्णा बोलती तो किष्णा बोलती कि तो खौकष्णा क्षा हो जाती है किए चाहिँ पराची कि यह रही है तो किष्णा बोलती Tucson लॉन हो Nat gefallen ऊ topic अ desp किष्णा बिए तो किष्णा बолती हम धर mo Abramadu State एक सठीन के हाती किष्णा फॉटू current I have Duato Eek Niccatel Il पयुक्त थयुक्त थां झिलाने लग प्राश्la को मैं तो प्राश् यह जो गता है अपने किश्ना देना तो प्राश्la को प्राश्la को सब्सक्राइब कुछ प्राची बहुत जड़ा कुछ ह हो जाती हूं धर जाती है और हम भुए है ममां ने क्या और ने क्या-क्या करण गरम खाना मनाया है यह रहुत किशिनय को parlा क्षया है तो मैं ञत्र करें होता है, इसको घर जाने का मनीह निहें देरा होता है उसके बाबा सा का मुँ फेरा हुआ फेस दिखाई दे रहा होता है उसकी मा सा का गुस्टा दिखाई दे रहा होता है उसकी सिंदेगे में बस एक ही सुकून होता है वो होती है प्राची और वो भी उससे दूर होती है तो वो भूर होके वियार पास ही होते है दोनों तो किष्णा प्राची के बातों को याद करके उसके फिर इसमें थोड़ी दे स्माइल आ जाती है फिर उसके अपने घर के पास जब याद आ रही होती है तो उसके आँकों में फिर से आंसो आ जाते है इसे करके नारात होने को होते है तो किष्णा ओबियसली घर जाएगा जाएगा इतने दिन तो घर पर ही रहा है दुनिया उसने देखी नहीं बोलने से चलेगा और दूसरी तरफ हमारी प्राची उठके जाती है बोलते है अपने ममा कोवा करती है बोलते है गुद इवनिंग म ममा तो बोलते हैं कि कि क्रिष्णा के बारे मैं, तो कौन कि रैखना मदै मेरा मेरे ने परिंग मेरे परिंग देखती है उसकी मां आ अज भोल दया आयंदासे मत बोला है इन बात श्राइस को समझने आगा था क्याल लगे तो तो प्राछी का मत बुलती कि पीयों हो मैं जilos कि बार करता हूँ ऑज भी लड़का होता हुझे मां मैं कर दूज में अवड़के प्राछी अगने होtsे कि आप तो इतने बढ़े लिखी हो मम अब तो इतने बढ़े लिखे हो अब लोगो की इतनी सोच है तो मैं क्या उमीद रहो मुझा आप भी मेरे प्यार को एक से अपनी अपनी पैर हुआ तो उसके ममा एक्तम गुस्ते में बूलती प्राची अपनी जगा पे बेठो और यह क् की साथ तो किष्णा की नाम सुनके ना प्राची एक नम और जाता गुस्रा हो जाते है तो ममा आपको कोई हख नहीं किष्णा के बारे में कुछ बोलनेगा तो प्राची के मामा बोलती कि देखा उस लड़की ने क्या पना दिया तुमको मैं इस रिष्टे को कभी कभूल नी क भूला ह ही पड़ेगा तो प्राची बोलती है कि प्राची का मामा मुझे ना पत्चा चाहीए मुझे किषना चाहीं प्राची कि नारे कृटी कि बात बेटा की और प्यार के एक पी दो साल बहुत अच्र होते है और जब 1-2 साल निकल जाते है न दो कप्पल के बीजुमें प्यार कम जाता है तब ये बच्चा ही होता है कि उनको बाँन के रखे तो प्राची के ममा बोलते हैं कि बेटा अपना बच्चा होता है जो कि तुमको वह कुछना लड़की कभी नहीं का नहीं दे सकती यह आप याद रख लो और यह रिष्टा को यह भी खतम कर लो आपको प्यार से समझा रही हूँ नहीं तो गुस्से में समझाना मुझे भी आता है और चुपचा बैट के खा लो तो प्राची बोलती है नहीं ममा मुझे भूग नहीं है आपने इतनी अच्छी बात बोल दी कि मुझे खाने का मन ही नहीं हो रहा है ऐसे बोलके वो रूम में चली जाती है और एक तम रोने लगती है फूट फूट के प्राची भी दूसरी तरफ हमेरी किष्णा घर जाती है तो देखती है कि सब को उसके मम्य पापा फिर से डाइनिंग टेफल पे बैठे हुए होते है तो वो देखती है और सोचती कि बाबा से के पास जाओंगा तो बाबासा अपने खानधा हुआ निवाला चोड़ के चले जाएंगे बोलते हैं इस जाते है एवार मेश तो बाबासा म जाते हैं तो किसना ऑपने बाबा से के तरफ पहले काना आ याूझा कालो कि मुझे वह भूक नहीं परिख कहा हुए को कि चना कालो तो कुछना अकुछना उनके तरफ जाती है और देखती है बोलती कि बाबा साह आप पहले खाना कालो मैं मैं नहीं चाहता कि आप मेरे बज़े से भूके रो बाबा साह आप खाना कालो और मैं जिन्दा रहूं मल जाओं इसको क्या फरक पड़ता है मैरी तो गल्दी है लड़की हो ना एक लड़की की क्या है सिंदगी होते है हाँ और मासा आपने बोला था ना लेंगा चोले पहने के लिए मेरे लिए सिल्वा देना मासा मैं पहने के लिए थेयार हूं मासा आपकी कुशी में ऑर मासा मैं पराची को नही चोड़ सकता मासा, हम उसे लेंगा हैं चोले पहने के लिए बोलो मैं पहल लूँगी, कहना बनाने के लिए बोलो कर लूँगी, पर मामा बनाना किसी लड़के से शादी को चुख cent ing squash शेकी मासा म मेरी शादी हो चुखई ऑर प्राची मेरी वीवी है और मैं उसके बीना घी नहीं सकता एसे बलकर रोने लगता है तो ऑनी मुझे नहीं लेते हुआजिए नहीं लेना चाहिए निए से नहीं किस्ट्प झंद होड़ेना हुआजी का नहीं जम्हुरमिति है बेट तुम ठीक हो, ऐसे बोल के उसके उठाने लगते हैं तो उसकी माँ साब खवरा के आजाती है तो उसको चोने लगते हैं तो तुम मेरे बेटे से दूर रहो तुम, क्या लगा रहा है? तुम अपने लगा रहा है तुम तुम दूर हो, चुना बत मारे किष्णा को ऐसे बोल के उसके बाबा सा उसको अपने गोदन उठा के न एक तम भागते हुए भार जाते तो उसकी मासा को समझ नहीं आता कि यह हो क्या रहा है तो वह एक्डम बहुत सदा पहुत नहीं हो चुकित है वह उतम हुर्णा यार अपना अपना अउलाद हमाउनों। इम झालते, गुस्टा को एखनाय में मैं मिल्शन को झालता है। उनकी जीव होती ही खासे उसीड वेल बान के उसका पगड़ते हैं और एकदम गाली फास चलाने लगते हैं उस्पिटल के तरफ भूल रहे होते हैं थारी को कुछ नहीं हो सकता किष्णा उठ चा किष्णा उठ एसे बोल गया उसका उठा रहे होते हैं किष्णा के बापा किष्णा के लिए किकिक चैनल के सब्सक्राइब करें हैं मिलेकिक चैनल के साथ क्या से अधे पहले साथ मेरे मेरी बीडियो क्या उन्यक्तु यह evening labor पर दिल करें तो मेरे चनल को घर देजेगा सब्सक्राइब और जो कॉमेंट करें प्रियंका गरीमा वाली स्टोरी की तो आएगी यार स्टोरी आएगी एक स्टोरी खत्म हुई है थोड़ा इंतिसार कीजिए और मैंने सुनना एक शवर कफल बहुत मीठा होता है तो यह मीठा मीठाफल आपको खाने के लिए ज़रूर मिलेगा प्रियंका और गरीमा की भी लव स्टोरी आएगी थोड़ा इंतिसार कीजिए और मुझे ऐसे ही प्यार कीजिए अब तक लिए इतना ही टाटा अबाइब अपनों बहुत ज़्याल रखिए